अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज हम आप लोग के साथ बहुत ही हेल्दी सी ड्रिंक की रेसिपी शेयर करने वाले हैं, जो कि मिनटों में बन जाता है, काफ़ी हेल्दी भी है। तो गर्मियों के मौसम में इस तरह से हेल्दी हेल्दी ड्रिंक बनाकर आप फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं कच्चे नारियल का शरबत, बहुत ही टेस्टी बनता है। नारियल का जूस कह सकते हैं आप, नारियल के ड्रिंक कहिए, हेल्दी भी है, काफ़ी टेस्टी भी बनता है। तो सबसे पहले नारियल के ऊपर के जो छिलके होते हैं उसे निकाल लेंगे। उसके बाद जो है हम इसे धो लेते हैं और नारियल में जो है अभी पानी है तो इसे हम तोड़ करके इसका पानी पहले निकाल लेंगे। यहाँ पर जो है हमसे टूट नहीं रहा था तो हमारे हस्बैंड आ गए हमारी मदद करने, और हम जो है तीन से चार बार इसको ऐसे तोड़े हैं और बिल्कुल भी नहीं टूट रहा था ये। तो ये कह रहे लाओ दो, तुमसे बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। और ये देखिए माशाल्लाह कितना मोटा यहाँ पर कच्चा नारियल है, और नारियल तो हर किसी को पसंद आता है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, आप इसका जूस बनाइए। कच्चा नारियल मिल जाता है तो हमारा तो दिल खुश हो जाता है। एक तो इसका पुलाव भी बनता है जो कि बहुत ही लजीज बनता है। आप इसका खीर बना सकते हैं, मीठा बना सकते हैं, आप इसकी कुल्फ़ी बनाइए। गर्मियों के मौसम में इसकी कुल्फ़ी बेहद पसंद आती है हमें। तो अगर आपको कुल्फ़ी की भी वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम उसकी भी वीडियो अपलोड कर देंगे। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर इसके छिलके इस तरह से आप निकाल सकते हैं, छिलके निकाल करके आप इसे कट करें। बट हम जो है इसे ऐसे ही काटेंगे क्योंकि ये कच्चा नारियल है तो इसके ऊपर का जो ब्लैक स्किन होता है ना बहुत ही पतला होता है। जब नारियल पूरी तरह से पक जाता है तो वो जूस में बहुत ही ज़्यादा ब्लैक ब्लैक दिखता है। तो इसके हम छोटे छोटे पीसेस काटेंगे। जो हमने पानी निकाल कर रखा था नारियल का वो भी हम इसी में ऐड कर लेते हैं और इसी में हम चीनी ऐड करेंगे। तो मीठा जो है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। इसे हम दो से तीन बार ब्लेंड करेंगे, उसके बाद हम इसमें दूध डाल देते हैं। वैसे आप जो है सारी चीज़ें एक बार डाल सकते हैं। बड़ा वाला मिक्सी का जार लेकर उसमें आप चीनी, नारियल, दूध सारी चीज़ें और उसमें आइस क्यूब सारी चीज़ें डालकर आप एक बार इस तरह से ग्राइंड कर सकते हैं। बट हमारे पास जो है मिक्सी का जो बड़ा जार है ना वो ख़राब हो चुका है, तो छोटे जार में ही हम दो से तीन बार इसे ग्राइंड करेंगे। अगर नारियल को आप इस तरह से पतले स्लाइस में कटिंग करेंगे, पतला स्लाइस काटेंगे तो बहुत ही जल्दी ये ग्राइंड हो जाता है। यहाँ पर आप देखें बहुत ही स्मूथ सा हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसमें ज़रूरत के अनुसार दूध डाल देते हैं। तो हमने हाफ लीटर दूध लिया था जिसे हमने बॉईल करके फ्रिज में रख दिया है, तो दूध भी काफ़ी चिल्ड है। अब इसमें हम आइस क्यूब डाल लेते हैं। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये नारियल का जूस बनाने में हमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, काफ़ी हेल्दी भी है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आज जो है हम सब इंजॉय करने वाले हैं नारियल का जूस।
तो देखा आपने बनाना कितना सिंपल है नारियल का जूस। आप इस तरह से घर पर बनाकर फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं और सभी लोग हैप्पी हो सकते हैं। तो इस तरह से जब हम छोटे छोटे डिशेस घर में ट्राई करते हैं ना और बैठ के साथ में एंजॉय करते हैं, सच में बहुत ही दिल खुश हो जाता है। अब इसे और भी चिल्ड करने के लिए हम आइस क्यूब डाल देते हैं। अगर घर के जो बड़े लोग होते हैं और ठंडा ज़्यादा नहीं पसंद करते हैं तो बिना आइस क्यूब के भी आप उसमें ऐसे ही प्लेन सर्व कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है काफ़ी ये ठीक है। और यहाँ पर हमने नारियल का जूस काफ़ी गाढ़ा रखा है। अगर आप चाहें तो इसे और भी पतला कर सकते हैं। इसमें आप दूध ऐड कर लें या फिर पानी ऐड करें। तो हेल्दी हेल्दी ड्रिंक्स रेडी है गर्मी के लिए। वैसे हमारे चैनल पर जो है ड्रिंक की और भी सारी रेसिपीज है, तो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, आप लोग एक बार ज़रूर चेक करें। और हाँ, फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि घर बैठे आप इस तरह से स्ट्रीट फूड जो है सारे डिशेस घर में ट्राई करें और सबको हैप्पी करें। गर्मियों की छुट्टी चल रही है, बच्चे भी जो है आजकल घर पे रहते हैं, तो इस तरह से हम नई नई डिशेस ट्राई करके एंजॉय कर सकते हैं बच्चों के साथ। I hope कि आज की छोटी सी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। जब कभी भी ट्राई करें हमें फीडबैक देना ना भूलें। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.